विश्व प्रसिद्ध ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती की दरगाह के दरबार भी अब आम जायरीन के लिए खोल दिए जाएंगे।
रियल बेकर्स, जहां आपको मिलेंगे best quality eggless cake, pastries और सभी तरह के confectionery item. You have tried the rest, now try the best. Near collector bungalow, police line, Ajmer and near Kanakshi garden, Jawahar Nagar, Ajmer.
नमस्कार, मैं sushil pal और आप देख रहे हैं MTTV INDIA. कोरोना महामारी में बर्बाद हुई टूरिज्म इंडस्ट्री के दिन एक बार फिर से लौट कर आने वाले हैं, क्योंकि 7 सितंबर से राजस्थान के कई धार्मिक स्थल खुलने वाले हैं और इसके लिए तैयारियां पूरी कर ली गई है। विश्व प्रसिद्ध ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती की दरगाह के दरबार भी अब आम जायरीन के लिए खोल दिए जाएंगे। रविवार को इसकी सभी तैयारियां पूरी कर ली गई है। गाइडलाइन के अनुसार दरगाह के कुछ गेट जायरीनों के लिए खोले जाएंगे। इसके साथ ही दरगाह में जब जायरीन प्रवेश करेंगे तो उनके प्रवेश की और निकासी की अलग-अलग व्यवस्था रहेगी। लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है कि ये पहली बार ऐसा होगा जब जायरीन khawaja garib nawaj की दरगाह में चादर और फूल पेश नहीं कर पाएंगे। गाइडलाइन की पालना करने के साथ दरगाह कमेटी ने जायरीनों के लिए बिना अल्कोहल वाला सैनिटाइज़र मंगवाया है। इसके साथ ही दरगाह में एक बार में कम से कम जायरीन को प्रवेश दिया जाएगा ताकि 6 फीट की दूरी और सोशल डिस्टेंसिंग की पालना पूरी की जा सके। वहीं दूसरी ओर ब्रह्मानगरी पुष्कर में भी मंदिर के कपाट लगभग साढ़े चार महीने के अंतराल के बाद 7 सितंबर को आम श्रद्धालुओं के लिए खोल दिए जाएंगे। यहाँ भी भक्तों को लकड़ी की बल्लियों और रस्सियों के बीच से कतारबद्ध होकर 2 गज की दूरी के साथ मंदिर जाना होगा। यहाँ भी भक्तों को करीब 15 फीट से अधिक की दूरी से जगत पिता ब्रह्मा और गायत्री माता के सिर्फ हाथ जोड़कर दर्शन करने होंगे। यहाँ भी पहली बार फूल, माला, प्रसाद, जल और किसी प्रकार के अभिषेक करने और घंटी बजाने की अनुमति नहीं होगी। आपको बता दें कि सोमवार को प्रातः ब्रह्मा मुहूर्त में ब्रह्म मुहूर्त में 5:30 बजे पुष्कर के ब्रह्मा मंदिर के कपाट आम श्रद्धालुओं के लिए खोल दिए जाएंगे, जिसके बाद दोपहर 1:30 बजे से 3 बजे तक मंदिर के कपाट बंद रहेंगे और उसके बाद रात 9 बजे तक भक्त दर्शन करने मंदिर जा पाएंगे।